तो दोस्तों, आप सभी को मेरे और मेरे पूरे परिवार की ओर से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ gudi padwa पे बनने वाली स्पेशल puranpoli की रेसिपी। तो Hello friends, मैं Varsha bhawsar Rasoi Ghar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम डो लगा के तैयार करेंगे। तो डो लगाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक कप गेहूँ का आटा। ये नॉर्मल गेहूँ का आटा है जिसकी हम चपाती बनाते हैं। और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा नमक, यानी आधे छोटे चम्मच नमक। तो मिक्स कर लेते हैं दोनों को एक बार अच्छे से। तो वैसे तो नमक डालना ऑप्शनल है, यदि आप नहीं डालना चाहें तो ना डालें, लेकिन मीठे के साथ थोड़ा सा नमकीन फ्लेवर अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ऐड किया है। और अब हम इसमें पानी डाल के इसका डो लगा के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर जो इसका डो है हमें थोड़ा सॉफ्ट ही चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं लगाएं आप। जिस तरह से हम चपाती का डो लगा के तैयार करते हैं बस उसी तरह से हमें इसका आटा लगाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका सॉफ्ट डो लग के तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल देते हैं और कवर करके साइड में रख देंगे जब तक हम इसका मसाला बना के तैयार करेंगे। तो पूरन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कप चने की कच्ची दाल। ये बिल्कुल कच्ची दाल है, ना ही इसे मैंने भिगोया है और ना ही प्रेशर कुक किया है। तो इस दाल को सबसे पहले हम धो लेते हैं, इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और धोने के बाद हम इसे किसी छन्नी में रख देंगे जिससे इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर दाल हमें भिगोना नहीं है, केवल धोना है। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है। अब इस कढ़ाई में डाल देती हूँ दो चम्मच देसी घी। puranpoli घी में ही अच्छी लगती है। तो घी जैसे ही गर्म होता है हम इसमें ये chane ki dal ऐड कर देंगे जिसे हमने धो के रखा हुआ है। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम ही रखेंगे और दाल को अच्छे से भून लेंगे। तो दाल को हमें यहाँ पर बहुत अच्छे से भूनना है, लगातार चलाते रहेंगे और दाल को अच्छा सा कलर आने देंगे, अच्छा ब्राउन कलर कर लेंगे दाल का हम। तो ये जो puranpoli बनाने का तरीका है आप यूट्यूब पे पहली बार देख रहे होंगे, क्योंकि अधिकतर हम जब puranpoli बनाते हैं तो सबसे पहले हम दाल को भिगोते हैं या फिर उसे प्रेशर कुक करते हैं, उसमें समय बहुत ज़्यादा लग जाता है। लेकिन ये इंस्टेंट puranpoli है, फटाफट से दस से पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कुछ ही देर में chane ki dal का अच्छा सा कलर आ चुका है, दाल बहुत अच्छे से भुनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और घी में से दाल को बाहर निकाल लेते हैं। और जो कढ़ाई में घी बच गया है तो इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो दाल को हम पूरी तरह से ठंडा करेंगे। तो जैसे ही दाल हमारी ठंडी होती है इसके बाद हम इसे मिक्सी जार में डाल लेते हैं और मिक्सी जार में डाल के इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो दाल को आप बिल्कुल ठंडा होने दें, उसके बाद ही आप इसे पीसें।
तो ये देखिए दाल को मैंने यहाँ पर पीस लिया है, इसका पाउडर बना लिया है, लेकिन मैंने इसे बिल्कुल महीन नहीं पीसा है। हाथों पे छूने पे थोड़ा सा दरदरापन लगे, इसी तरह से आप भी पीसें, यानी थोड़ी दरदरे ही रखें इसे। तो अब गैस चालू करके मैंने कढ़ाई में जो घी है उसे गर्म कर लिया है और इस घी में अब हम डाल देते हैं ये chane ki dal का पाउडर। तो अभी मैंने इसमें एक्स्ट्रा घी और ऐड नहीं किया है। तो इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हमें यहाँ पर दाल को भूनना नहीं है, केवल हमें इसे इतना चलाना है कि जो ये दाल का पाउडर है थोड़ा सा गर्म हो जाए, यानी घी और chane ki dal अच्छे से मिक्स भी हो जाए और ये थोड़ा सा गर्म भी हो जाए, क्योंकि हमने इसे पहले ठंडा किया था फिर पीसा था। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ अभी एक कप पानी, ये बिल्कुल गर्म पानी है। तो पानी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं आपको पूरा मेज़रमेंट बताऊंगी कि इसमें कितना पानी डलेगा और कितनी इसमें चीनी डलेगी। तो पानी को मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो आधा कप पानी मैं इसमें और ऐड कर देती हूँ। तो पानी एक साथ नहीं डालें, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया हुआ है इस समय। और बाकी बचा हुआ आधा कप पानी भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ, यानी टोटल इसमें दो कप पानी लगेगा। एक कप chane ki dal है और दो कप मैंने यहाँ पर गर्म पानी का यूज़ किया है। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए पानी यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुका है दाल के अंदर। तो अब हम इसमें चीनी ऐड कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चीनी ली है। यदि आप इतना मीठा नहीं खाते हैं तो सवा कप ले सकते हैं, लेकिन जो इसका बाहर का कवर होता है थोड़ा फीका होता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चीनी ली है और डेढ़ कप चीनी इसमें पर्याप्त रहेगी। यानी एक कप chane ki dal है, दो कप पानी है और दो डेढ़ कप चीनी ली है मैंने। तो चीनी को अच्छे से इसमें एक बार मिक्स कर देते हैं। तो चीनी यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब मैं इसे कवर करके कुछ सेकंड के लिए इसी तरह से छोड़ देती हूँ, ताकि जो chane ki dal का आटा है वो भी नरम हो जाए थोड़ा सा और चीनी भी अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाए। तो कुछ देर बाद कवर हटा के हम इसे हिला लेते हैं। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक चम्मच देसी घी। तो घी को भी इसमें मिक्स कर देते हैं। तो घी यदि आप इसमें और ऐड करना चाहें तो घी इसमें ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा पे डिपेंड है कि आप इसमें कितना घी डालना चाहते हैं।
और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो से तीन चम्मच नारियल का बूरा, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा, आप ज़रूर डालें। और साथ ही मैंने यहाँ पर सात से आठ हरी इलायची ली है, जिसका मैंने पाउडर बना लिया है, तो ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और कुछ सेकंड के लिए हम इसे इसी तरह से चला लेंगे ताकि ये सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं और जो इसका ये पूरन है वो पेन भी छोड़ने लगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये पेन भी छोड़ने लगा है, यानी परफेक्ट ये बनकर तैयार हो चुका है और कितना अच्छा कलर आया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देंगे, साइड में रख देते हैं इसे। तो जो डो है इसे भी मैंने हाथों से एक बार और चिकना कर लिया है और पूरन भी हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम puranpoli बना के तैयार करेंगे। तो एक एक पेड़ा लेंगे, सूखे आटे में हम इस तरह से डिप करते जाएंगे। यहाँ पर मैंने जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा साइज़ का पेड़ा लिया है। तो इसे बेल लेते हैं। गैस चालू करके गैस पे मैंने तवे को भी गर्म करने रख दिया है। तो अब हम इसमें पूरन रख देते हैं। तो थोड़ा सा ज़्यादा ही रखें जिससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। और सभी तरफ से उठा के हम इसकी पोटली जैसी बना के तैयार कर लेंगे। और ऊपर का जितना भी हिस्सा है थोड़ा सा निकाल देते हैं हम इसे। और सूखे आटे में डिप करके हम इसे एक बार फिर से बेल लेंगे। तो हाथों से इस तरह से हम प्रेस भी कर देते हैं इसे, ताकि इसमें जितना भी मसाला है सभी दूर अच्छे से लग जाए। तो हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, ज़्यादा प्रेशर लगा के आप इसे नहीं बेलें। तो अब मैं इसे गरम तवे पे डाल देती हूँ। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और जब तक ये सिकती है तब तक हम दूसरी puranpoli बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसे भी इसी तरह से पोटली जैसी उठा के हम इसका ऊपर का जितना भी हिस्सा है इसे निकाल देते हैं। तो ये puranpoli हमारी एक तरफ से सिक चुकी है। गैस का फ्लेम लो करके ही सेकें आप। तो दूसरी पोली को भी मैंने इसी तरह से बना लिया है। तो ये दोनों तरफ से सिकने के बाद हम इसके ऊपर घी लगाएंगे।
तो दोनों तरफ से हम इसमें इसी तरह से घी लगा के तैयार करेंगे। घी लगा के सेकने से बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी सा क्रिस्पी सा लगता है ये बिल्कुल। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फूल के तैयार हुई है, बहुत ही अच्छी puranpoli बनी है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिए इस तरह से, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है और बहुत ही कम समय में ये बनकर तैयार हो जाती है। तो सभी तरफ से अच्छे से सेकने के बाद हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। और दूसरी को भी हम इसी तरह से सेक के तैयार कर लेंगे। तो इसके ऊपर भी मैं इसी तरह से घी लगा देती हूँ। तो इस बार gudi padwa पे आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है। और बिल्कुल नई तरीके से puranpoli बनाने का तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिए और मेरी इस रेसिपी को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ puranpoli बना के तैयार कर ली है, बहुत ही अच्छी बनी है। तो मैं इसे आपको अंदर से तोड़ के भी बताती हूँ कि कितनी अच्छी लग रही है ये। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।